हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है computerwarriors यूट्यूब चैनल पे। TALLY हम लोग मोस्ट ऑफ द चैप्टर पढ़ चुके हैं, बस एक या दो लेक्चर्स और देन जीएसटी स्टार्ट करेंगे। So most awaited chapter GST बहुत जल्द आ रहा है और इतने प्यारे ढंग से जीएसटी पढ़ाऊँगा ना कि प्यार हो जाएगा और क्यूरियस होकर आप समझोगे कि और जीएसटी क्या होता है। ठीक है, आज हम लोग को पढ़ना है Depreciation Entry। क्या होता है Depreciation Entry, कैसे करते हैं, कैसे इसे कैलकुलेट करते हैं, वो सभी कुछ आज के वीडियो में सीखेंगे। सबसे पहले हम लोग समझते हैं डेप्रिसिएशन क्या होता है। सपोज करिए आपने नया नया चप्पल लिया है। चप्पल बोलना थोड़ा अजीब लगता है, स्लीपर्स लिया है, क्योंकि मोस्ट ऑफ पुअर पीपल्स भी देखते हैं, इसलिए थोड़ा देसी लैंग्वेज यूज़ करता हूँ ताकि सब कोई समझ सके। ठीक है, तो एक मैंने जाके एक स्लीपर लिया, हंड्रेड रुपीज़ का था वो। ठीक है, अब मैंने उसे खूब पहना, खूब रगड़ के पहना, दो साल पहना, और वो स्लीपर का सोल घिस के आधा हो गया, मीन्स डिप्रिसिएट हो गया, मतलब कम हो गया। अब कल को मैं जाके वो चप्पल बेचूं तो कितने का बिकेगा? मैंने तो सौ रुपया में लिया था, उस चप्पल को पहन पहन के दो साल पूरा घिस के आधा कर दिया, बेचने जा रहा हूँ। अब कितने में बिकेगा उसे कैलकुलेट करने का दो स्टेटमेंट होता है। पहला तो आप उसका यूज़फुल लाइफ कितना है और दूसरा कि कितना घिसा है। ठीक है, तो हम लोग TALLY में कैसे कैलकुलेट करते हैं कि जो भी सामान हम लोग खरीदते हैं, जैसे कंप्यूटर खरीदा मैंने, उसका यूज़फुल लाइफ दिया हुआ था चार साल। ठीक है, पहले जब मैंने एंट्रीज करवाए होंगे तो आप क्वेश्चन देखे होंगे और समझे होंगे कि एक कंप्यूटर खरीदा गया था बाईस हज़ार पाँच सौ का, जिसका यूज़फुल टाइम कितना था, चार साल। ठीक है, मतलब वो कंप्यूटर चार साल चल सकता है, उससे ज़्यादा भी चल सकता है। ठीक है, तो उसका Depreciation Entry हम लोग कैसे निकालेंगे? बाईस हज़ार पाँच सौ का कंप्यूटर है, वो चार साल चलेगा, तो डिवाइड बाय फोर कर देंगे। बाईस हज़ार पाँच सौ को जब फोर से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आएगा, पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये। अगर कंप्यूटर एक साल चला तो पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये कम हो जाएँगे। डिप्रिसिएशन मीन्स व्हाट? आप जब नया स्मार्टफोन लेते हो, आप उसे एक साल बाद बेचते हो तो क्या वो सेम प्राइस में बिकता है? नहीं ना, कुछ कम प्राइस में दिया जाता है। उसी तरह जो भी सामान हम लोग उसे डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, धीरे धीरे उसका पावर, कैपेसिटी, एफिशिएंसी कम होते जाता है। तो जब बाद में उस सामान को मैं बेचूँगा तो वो एक्चुअल प्राइस में, जो उस प्राइस में मैंने खरीदा था उस प्राइस में नहीं मिलेगा। ठीक है, सपोज ये माउस मैंने पाँच सौ का खरीदा, अब दो साल के बाद इस माउस को मैं बेचूँगा तो क्या मुझे पाँच सौ में बेचना होगा? नहीं, जो सामने वाला खरीदेगा वो पाँच सौ से कम पैसा देगा। अब कम पैसा देगा तो कितना कम पैसा देगा सर, हम कैसे कैलकुलेट करेंगे कि कितना कम पैसा देगा? मान लीजिए इस माउस का यूजफुल टाइम है फाइव इयर्स और प्राइस क्या है पाँच सौ, तो फाइव हंड्रेड डिवाइडेड बाय फाइव, क्योंकि पाँच साल इसका यूजफुल ईयर है। ठीक है, मीन्स हर साल सौ रुपया कम होते जाएगा इस माउस का प्राइस। अगर मैं अगले साल इस माउस को बेचूं तो कितने में बिकेगा, चार सौ रुपये में। अगर दो साल बाद बेचूं तो तीन सौ रुपये में, अगर तीन साल बाद बेचूं तो दो सौ रुपये में।
अगर चार साल बाद बेचूँ तो सौ रुपये में ये माउस बिकेगा, समझे? मतलब चार साल तो मैंने इसे यूज़ कर लिया, मैंने रगड़ के इसका यूज़ किया, अब then मैं किसी को दूंगा तो पूरा पैसा दे नहीं ना लेगा। इसका यूज़फुल टाइम पाँच साल था, पाँच सौ का प्राइस था, डिवाइड बाई फाइव किए तो आंसर क्या है, सौ रुपया पर ईयर। मैंने चार साल बाद बेचा तो चार सौ रुपये मुझे माइनस करना पड़ा, तो कितने में बेचा, सौ रुपये में से बेचा। इसी को कहते हैं Depreciation Entry। कितना घिस चुका है, कोई भी सामान हम लोग खरीदते हैं वो कितना घिस चुका है, लास्ट प्राइस में अगर मैं उसे बेचूंगा तो कितना प्राइस में वो बिकेगा। अब चलिए इसे TALLY के भाषा में समझते हैं। मोस्ट ऑफ the student सोच रहे होंगे कि सर ने गोल्ड चेन पहना है, वाओ सो रिच। नहीं बच्चों, ऐसा नहीं है। मेन बात क्या है ना, इसका जो क्लिप है ना वो ढीला हो चुका है माइक का, तो वो टी शर्ट पे ग्रिप नहीं बन पा रहा है, इसकी वजह से मुझे इसे अपने गोल्ड चेन में इंसर्ट करना पड़ रहा है। तो ये गोल्ड चेन नहीं है, फेक गोल्ड है, ठीक है। अब आइए TALLY के माध्यम से समझते हैं व्हाट इज Depreciation Entry। आप यहाँ देख रहे होंगे सीरियल नंबर दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, एसेट नेम है, यहाँ डेट ऑफ परचेज है, यहाँ value to be depreciate and useful life in year, annual depreciate, number of days used in the year, depreciation for 2016 से 17। सबसे पहले यहाँ जो भी डेट 2016 लिखा हुआ है उसे आप 2020 में चेंज कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि जब ये रॉ मटेरियल में जब इनपुट किया था तो उसमें डेट 2016 था, लेकिन अभी तो 2022 ना चल रहा है, तो उसे दो साल पीछे करके इसे 2020 कर देंगे, ठीक है। अब मैं, जब मैंने प्रीवियस क्वेश्चन करा रहा था स्टार्टिंग एकदम ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन का एकदम स्टार्टिंग लेक्चर 2022 में कम, 2020 में कंप्यूटर खरीदा गया, एक फर्नीचर खरीदा गया है। जब ट्रेडिंग अकाउंट में जब फर्नीचर खरीदा गया था उसी का बात किया जाए, जो पहले फर्नीचर खरीदा जा चुका है जब कंपनी स्टार्ट हुआ था मुकेश अंबानी जी का, ठीक है। और फर्नीचर कब खरीदा गया, पाँच चार दो हज़ार बीस, ठीक है, सोलह ने दो हज़ार बीस। प्राइस कितना था, चौदह हज़ार दो सौ रुपये प्राइस था। ये कोई नया क्वेश्चन नहीं है, जो पहले क्वेश्चन कराए थे ना कि फर्नीचर खरीदा गया जब नया नया ऑफिस स्टैब्लिश हुआ था, ठीक है, वो क्वेश्चन है। अब उसका यूजफुल ईयर कितना दिया हुआ था, दस साल, मतलब चौदह हज़ार दो सौ का जो फर्नीचर है वो दस साल उसका यूजफुल लाइफ है, ठीक है। अब एनुअल डेप्रिसिएशन क्या हो जाएगा, चौदह हज़ार दो सौ बाई दस, तो कितना हो जाएगा, चार सौ बीस रुपये, मतलब हर साल चार सौ बीस रुपये कम होते जाएंगे उसका प्राइस, ठीक है, सॉरी चौदह सौ बीस रुपये। The number of days in used year, अब इस कॉलम में पूछा जा रहा है कि कितने नंबर ऑफ डेज इसको यूज किया गया है। पाँच अप्रैल को खरीदा गया है और अभी तक लेकर कितना 361 डेज तक इसको यूज किया गया है, ठीक है। और इसका फाइनल डिप्रिसिएशन कितना निकलेगा, चौदह सौ पाँच रुपये। क्यों सर?
एक साल का डिप्रिसिएशन कितना था? चौदह सौ बीस रुपये। लेकिन ये पूरा पूरी एक साल यूज़ नहीं किया गया, 361 डेज ही यूज़ किया गया है। ईयर में कितने डेज होते हैं? 365 डेज होते हैं, ठीक है। अब 365 में से क्या किया गया? चार दिन यूज़ नहीं हुआ, सिर्फ 361 डेज ही यूज़ किया गया, मतलब डिप्रिसिएशन चार दिन कम यूज़ हुआ एक साल में। तो चार चौदह सौ बीस रुपये ने चार दिन का डिप्रिसिएशन अमाउंट सब्ट्रैक्ट करके कितना हो जाता है? चौदह सौ पाँच रुपये। मतलब एक फर्नीचर खरीदा गया, एक साल उसका यूज़ किया गया, मतलब 361 डेज यूज़ किया गया। देन जब उसको बेचा जा रहा है तो उसका प्राइस कितना आ रहा है? चौदह सौ पाँच रुपये। फिलहाल ये फर्नीचर बेचा नहीं जा रहा, इसका करंट प्राइस निकाला जा रहा है। मतलब कि अगर मैं मान लो कि आज मैं इस फर्नीचर को बेच दूं तो कितने में बिकेगा, ठीक है। हर साल जो भी ऑफिस में मैं इक्विपमेंट लगाता हूँ, फर्नीचर वगैरह लगाता हूँ, एसेट लगाता हूँ, वो हर एक साल उसका प्राइस कम होते जाता है। तो हर एक साल हम लोग कैलकुलेट करते हैं कि अगर स्टार्टिंग में मैंने बाईस हज़ार पाँच सौ का खरीदा था तो आज एक साल बाद उसका प्राइस क्या होगा, दो साल बाद उसका प्राइस क्या होगा, तीन साल बाद उसका प्राइस क्या होगा, ठीक है। जब कंपनी लास्ट में बंद होगी या कंपनी शिफ्ट की जाएगी तो उस प्राइस को कैलकुलेट किया जाएगा कि इतना इतना का सामान तो मैंने खरीदा था लेकिन उसको इतना परसेंट मैंने यूज़ कर लिया है, ठीक है। अगर बाद में अगर ऑफिस बंद किया, उस सामान को बेचना पड़ा तो कितने में माल बेचेगा, तब जाके कहीं उसका ज़्यादा लॉस ना हो, ठीक है। कंपनी वैसे बंद कब की जाती है? जब कंपनी लॉस में चल रही हो। मैंने एसेट खरीदा, माउस खरीदा, अब पाँच साल आराम से मैं माउस का यूज़ किया, ठीक है। अब पाँच साल बाद मेरी कंपनी बंद हो गई, अब मैं सारा अपना एसेट बेच बाच के घर को चला, तो क्या करना पड़ेगा? 500 का माउस पाँच साल जितना यूज़ किया, इसका डिप्रिसिएशन जितना अमाउंट कम होगा उससे कम करके लास्ट में जितना बिकेगा सौ पचास रुपये में इस माउस को बेच के मैं घर चला जाऊंगा, समझे। इसे कहते हैं Depreciation Entry की हर एक साल, हर एक साल जो फर्नीचर, जो एसेट, जो इक्विपमेंट मैं खरीद रहा हूँ तो उसका हर एक साल प्राइस कितना कम होते जा रहा है, मतलब कितना घिसते जा रहा है, घिसने के अनुसार उसका प्राइस भी कम होते जा रहा है, ठीक है। वैसा ही फर्नीचर एक साल घिस के कितना हो गया, चौदह सौ पाँच रुपये कम हो गया, ठीक है। दूसरा क्या हमारा कंप्यूटर, कंप्यूटर कब खरीदा गया था? आठ चार दो हजार सोलह नहीं बीस, ठीक है, आठ अप्रैल दो हजार बीस में। कितना प्राइस था? बाईस हजार पाँच सौ प्राइस था। अब उसका यूजफुल ईयर कितना था? फोर ईयर उसका यूजफुल ईयर था। तो बाईस हजार पाँच सौ को डिवाइड बाय फोर करेंगे तो कितना आंसर आएगा? पाँच हजार छह सौ पच्चीस रुपये, ठीक है। अब पाँच हजार छह सौ पच्चीस रुपये एक साल का है, लेकिन इसका यूज कितना हुआ? थ्री फिफ्टी एट डेज, एक साल से सात दिन कम ही यूज किया गया है, मतलब कंप्लीटली एक साल नहीं हुआ, तो उसका डिप्रिसिएशन अमाउंट पूरा पूरी एक साल का नहीं होगा, एक साल से सात दिन का कम अमाउंट होगा, ठीक है। अब सपोज करिए कि सर मुझे एक दिन का अमाउंट जानना है कि मैंने बाईस हजार पाँच सौ का कंप्यूटर लिया तो हर एक दिन उसका कितना अमाउंट कम होते जाएगा, तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस है उसे बाई थ्री सिक्सटी फाइव कर देंगे, तब हमारा पर डे का अमाउंट निकल जाएगा। जो अमाउंट आएगा वो पर डे का होगा कि हर एक दिन हमारा कंप्यूटर का प्राइस कितना रुपए कम होते जा रहा है, ठीक है। तो वही 358 डेज का कितना पैसा कम हो गया, पाँच हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये, ठीक है। एक साल का क्या अमाउंट था, पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये, लेकिन पूरा पूरी एक साल नहीं चला, एक साल में सात दिन कम ही चला है, तो पाँच हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये डिप्रिसिएशन अमाउंट हुआ। नेक्स्ट क्या हमारा सेलफोन। सेलफोन जब मैंने स्टार्टिंग में खरीदा था, जब मैंने कंपनी को स्टैब्लिश किया था, कब किया था, 10 अप्रैल 2020, 2020, तो वो सेलफोन का प्राइस था पाँच हज़ार रुपये और उसका यूजफुल लाइफ कितना था, पाँच साल। यूजफुल लाइफ मीन्स क्या होता है सर, मतलब कितने साल वो चल सकता है, भले पाँच साल के बाद और भी दस साल चले, लेकिन वो कंपनी से उससे मतलब नहीं है। हमें क्या मतलब है कि पाँच साल अगर इसको बोला गया कि ये पाँच साल चलेगा तो Depreciation Entry इसका पाँच साल से ही निकालेंगे कि हर एक साल इसका कितना प्राइस कम होते जाएगा, ठीक है। जैसे फ़ोन का वारंटी होता है एक साल का, अब एक साल के बाद फ़ोन खराब हो चाहे कुछ हो तो वो कंपनी रिस्क लेगी नहीं लेगी। उसी तरह जो भी फ़ोन आप बेचिएगा अगर एक साल से के अंदर ही बेचिएगा तो उसका ज़्यादा अमाउंट मिलता है। अगर उसी फ़ोन को आप एक साल के बाद बेचिएगा तो उसका हाफ या फोर्टी परसेंट ही अमाउंट आपको मिलता है उस फ़ोन का, ठीक है। तो सेलफोन मैंने पाँच हज़ार का खरीदा, पाँच साल का उस मेरा यूजफुल लाइफ था, तो हर एक साल कितना डिप्रिसिएट होते जाएगा, एक हज़ार रुपये। मतलब एक साल बीता तो उस पाँच हज़ार फ़ोन का प्राइस चार हज़ार हो जाएगा, एक हज़ार घट जाएगा, ठीक है। तो उस फोन को मैंने कितना दिन यूज किया, 356 डेज यूज किया, ठीक है। मतलब 10 दिन कम यूज किया है एक साल में। एक साल में 365 डेज होता है, मैंने 356 ही डेज यूज किया, मतलब एक साल से 10 दिन कम यूज किया। तो मतलब कि एक हज़ार तो मैं पूरा पूरा डिप्रिसिएट नहीं करूंगा, 10 दिन का अमाउंट काट के डिप्रिसिएट करूंगा। एक साल में एक हज़ार अमाउंट है तो एक दिन का क्या अमाउंट होगा, 1000 डिवाइड बाय 365, जो आंसर आएगा वो एक दिन का होगा। तो nine hundred seventy five rupees three fifty six days का डिप्रिसिएशन अमाउंट है, ओके। मतलब इतना पैसा घट चुका है मेरे अकाउंट से। अब सेलफोन में बेचूंगा तो पाँच हज़ार में नहीं बिकेगा, नौ सौ पचहत्तर रुपया कम बिकेगा पाँच हज़ार में से। तो पाँच हज़ार में से नौ सौ पचहत्तर रुपया माइनस करेंगे तो कितना होगा, चार हज़ार पच्चीस रुपये में ही फोन बिकेगा अगर मैं बेचना चाहूँ तो, समझे। देन क्या है फोर्थ नंबर एसी। एसी कब खरीदा गया था, दस अप्रैल 2020, ओके। प्राइस क्या था एसी का, चौबीस हजार प्राइस था। ये सारे पुराने क्वेश्चन है, अभी के कोई नए नहीं है। पहले जो एसी खरीदा गया था वही एसी की बात की जा रही है। उसका यूजफुल लाइफ कितना था, सिक्स ईयर उसका यूजफुल लाइफ था, ओके। अब छः साल उसका यूजफुल लाइफ है तो प्रत्येक साल कितना पैसा कटेगा उसका, चार हजार पैसा कटेगा। मतलब अगर एक साल बीत गया एसी को यूज करते करते तो उसका चार हजार रुपये कम हो जाएगा अगले साल, ठीक है। तो उसको कितना यूज किया गया, 356 डेज। वैसे ही एक साल से 10 दिन कम ही यूज किया गया, मतलब 356 डेज ही यूज किया गया, तो उसका डिप्रिसिएशन अमाउंट क्या होगा, तीन हजार नौ सौ रुपये। अब टोटल अमाउंट मैं ऐड करूंगा, इसको टोटल ऐड करूंगा कितना आएगा, ग्यारह हजार सात सौ पंचानवे रुपये, ठीक है। मतलब टोटल मैंने जितना भी एसेट खरीदा, अगले साल मैंने जितना भी यूज किया उसका टोटल अमाउंट क्या, ग्यारह हजार सात सौ पंचानवे रुपये कम हो गया, ठीक है। इसे कहते हैं Depreciation Entry, मतलब जो वस्तु मैंने खरीदा अपने ऑफिस के एसेट के अकॉर्डिंग, अगले साल उस एसेट का क्या प्राइस रह जाएगा, क्योंकि उसका यूज होता है वो घिसते जाता है, घिसते घिसते अगले साल तक कितना बचेगा। जैसे आप एक साबुन खरीदते हैं, सोप, ठीक है, एक सोप मैक्सिमम वन वीक चलता हुआ, ठीक है। आपने खरीद के लाया नया नया लक्स, अब लक्स को रगड़ के नहा रहे हो, ठीक है, एक दिन चला, दो दिन चला, तीन दिन चला, चार दिन में लक्स के इतना मोटा लक्स इतना हो जाएगा, मतलब घिस के इतना हो गया। अब इतना पतला लक्स आप बेचेगा तो दस रुपये का लक्स आप खरीद के लाए थे इतना, तो इतना वाला लक्स कितना बिकेगा, पाँच रुपये में। कोई लेगा तो नहीं, लेकिन कितना में बिकेगा, पाँच रुपये में, समझे। मतलब अगर कोई वस्तु घिस घिस के कम होते जा रहा है उसका एफिशिएंसी एंड पावर, देन उसका प्राइस भी कम होते जा रहा है, इसे कहता है Depreciation Entry. I hope आप लोग समझ चुके होंगे, बहुत छोटा सा टॉपिक है। अब इसको एंट्री Tally में कैसे करेंगे वो समझेंगे। पहला तो क्या करेंगे, एक लेजर बनाएंगे डेप्रिसिएशन एक्सपेंसेस का, क्योंकि ये खर्च ना हो गया। कैसे खर्च हो गया सर? मान लीजिए कि मैंने जो बाईस हजार पाँच सौ कंप्यूटर खरीदा, एक साल बाद उसका प्राइस पाँच हजार कम हो गया, तो वो तो खर्चा ही ना हो गया, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हो गया। कैसे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हो गया? क्योंकि वो डायरेक्ट एक्सपेंसेस नहीं है, वो एक तरह से इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हो गया। तो अंडर क्या हो जाएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। वाउचर क्या हो जाएगा, जनरल। क्यों हो जाएगा जनरल? क्योंकि ये उधार नहीं है, लेकिन उधार में रखेंगे। क्यों? क्योंकि ना डेबिट में कैश है ना क्रेडिट में कैश है। जब ना डेबिट और क्रेडिट में दोनों में भी कैश नहीं होगा तो उस एंट्री को किस में करते हैं हम लोग, जनरल एंट्री में करते हैं, मतलब जनरल वाउचर में करते हैं, ठीक है। अब डेबिट में तो हो जाएगा डेप्रिसिएशन एक्सपेंसेस। क्यों? सभी प्रकार के लॉस एवं एक्सपेंसेस डेबिट होते हैं, ये नॉमिनल अकाउंट का रूल है। तो डेबिट में हो गया डिप्रिसिएशन एक्सपेंसेस, प्राइस क्या है, ग्यारह हजार सात सौ पंचानवे रुपये, ठीक है। और क्रेडिट में क्या किया जाएगा, फर्नीचर जाएगा चौदह सौ पाँच रुपये। ये चौदह सौ पाँच रुपये क्या है सर? चौदह सौ पाँच उसका डिप्रिसिएशन अमाउंट है, ठीक है। सभी का डेप्रिसिएशन अमाउंट ही ना माइनस किया जाएगा। कंप्यूटर का डिप्रिसिएशन अमाउंट कितना है, पाँच हजार पाँच सौ पंद्रह रुपये, वो भी क्रेडिट में जाएगा। मोबाइल फोन का कितना है, नौ सौ पचहत्तर रुपये, वो भी क्रेडिट में जाएगा।
एसी का कितना है? तीन हज़ार नौ सौ रुपये। डेबिट में क्या होगा? डिप्रिसिएशन एक्सपेंसेस, क्योंकि सभी प्रकार के लॉस एवं हानि डेबिट में जाते हैं। और एक और तरीका से समझना चाहे तो ऐसे भी समझ सकते हैं, जब हम लोग फर्नीचर खरीदे तो फर्नीचर किसमें रखे थे? डेबिट में रखे थे। जब हम लोग कंप्यूटर खरीदे तो कंप्यूटर किसमें रखे थे? डेबिट में रखे थे, क्योंकि पाने वाले को डेबिट कहते हैं। अब प्लस और माइनस को मिलाएँगे तो क्या हो जाएगा? न्यूट्रल हो जाएगा। उसी तरह जब मैंने फर्नीचर को, कंप्यूटर को, मोबाइल फ़ोन को, एसी को जब मैंने डेबिट में रखा था, अब मुझे उस अमाउंट को माइनस करना है तो क्या करूँगा? उस सारे इक्विपमेंट को, सारे एसेट को मैं क्रेडिट में रखूँगा, ठीक ना? तब ना जब प्लस और माइनस मिलके न्यूट्रल हो जाएगा। मतलब जो अमाउंट मेरा स्टार्टिंग में लगा था और जो अमाउंट मेरा खर्च हो जा रहा है उसके प्रति उसे मिलाऊँगा, प्लस और minus is equal to neutral. जो न्यूट्रल बचेगा वो उसका एक्चुअल अमाउंट होगा अभी का, ठीक है? इसीलिए फर्नीचर, कंप्यूटर सारे क्रेडिट में गए हैं। अब आइए इसको TALLY में एंट्री करते हैं। TALLY में आ गए, कहाँ जाएँगे? डेट वही रहेगा, एक मार्च 2023 रहेगा। और अकाउंटिंग वॉचर में जाएँगे, एंटर करेंगे, एफ सेवन प्रेस करेंगे, आगे जनरल वॉचर में। डेबिट में क्या आ जाएगा? Depreciation expenses, alt plus C press करेंगे। डेप्रिसिएशन एक्सपेंसेस किसके अंदर जाएगा? इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंदर जाएगा। एक्सपेंसेस होगा या इनकम होगा बताइए? एक्सपेंसेस होगा, ठीक है। कंट्रोल ऐसे कंप्लीट कर लेंगे। अब प्राइस क्या है, प्राइस देख लेते हैं। ग्यारह हजार सात सौ पंचानवे रुपये, ग्यारह हजार सात सौ पंचानवे रुपये, ठीक है। अब क्रेडिट में हमसे क्या होगा? क्रेडिट में फर्नीचर, एफ प्रेस करेंगे। अब यहाँ आप देख रहे हैं फर्नीचर मैंने एफ प्रेस किया तो फर्नीचर के नाम पे कुछ नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा? जब स्टार्टिंग में मैंने खेला तो फर्नीचर के नाम पे क्या क्या खेला था? ऑफिस चेयर, ऑफिस टेबल और वेटिंग चेयर, यही तीनों मेरे फर्नीचर थे। तो अब क्या करना पड़ेगा मुझे? फर्नीचर का एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। जो भी डिप्रिसिएट होगा उस फर्नीचर अकाउंट में रखेंगे और लास्ट में जाके ये जो तीनों चीज़ मैंने खरीदा था, office table, office chair, waiting chair, इन तीनों को जोड़ के उससे माइनस कर देंगे, ठीक है। तो अल्ट प्लस सी प्रेस करूंगा, फर्नीचर वो किसमें जाएगा? एसेट में जाएगा, करेंट एसेट में, ठीक है। एंटर करेंगे, कंट्रोल एस अब एसेट का प्राइस मतलब फर्नीचर का प्राइस कितना था? चौदह सौ पाँच रुपये, चौदह सौ पाँच रुपये। फिर एंटर करूंगा, फिर क्रेडिट हमसे पूछ रहा है। नेक्स्ट क्रेडिट हमारा क्या है? कंप्यूटर। कंप्यूटर का प्राइस क्या है? पाँच हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये। सी प्रेस करेंगे, कंप्यूटर आके, क्योंकि कंप्यूटर का अकाउंट हम लोग बनाए थे, पाँच हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये, ठीक है। नेक्स्ट हमसे क्या पूछेगा? नेक्स्ट हमारा सेल फोन, तो मोबाइल फ़ोन के नाम से हम लोग बनाए थे, मोबाइल बिल नहीं, मोबाइल फ़ोन। अब मोबाइल फ़ोन का क्या प्राइस है? मोबाइल फ़ोन का नाइन सेवन फाइव प्राइस है, ठीक है। फिर एंटर करेंगे, फिर क्रेडिट हमसे पूछ रहा है। नेक्स्ट क्रेडिट हमारा क्या है? एसी है। एसी कितने का है? तीन हज़ार नौ सौ। ये देखिए ऑटोमेटिक आ गया। अब एंटर एंटर करके इस एंट्री को कंप्लीट कर लेंगे। ये हो गया हमारा डेप्रिसिएशन एंट्री। पेज अप करके एक बार डेप्रिसिएशन एंट्री अच्छा समझ लेते हैं।
फर्नीचर का हम लोग एक और अकाउंट बनाए, क्यों बनाए? क्योंकि फर्नीचर हम लोग सेपरेटली खरीदे थे, मतलब ऑफिस चेयर, ऑफिस टेबल और वेटिंग चेयर खरीदे थे सेपरेटली। तीनों को मिलाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, फर्नीचर हो जाएगा। इस तीनों को मिला के फर्नीचर। तो फर्नीचर का कोई अकाउंट नहीं बना हुआ था, तो हम लोग क्या किया, फर्नीचर का अकाउंट बनाए। बाद में इसे जब क्या करेंगे, उस तीनों ऑफिस टेबल, ऑफिस चेयर और वेटिंग चेयर से इसे सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तब जाके फर्नीचर का वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, तो समझे Depreciation Entry मतलब जो वस्तु मैंने खरीदा एक साल बाद उस वस्तु का क्या प्राइस बचेगा, उसे कहते हैं Depreciation Entry। I hope आप सभी को Depreciation Entry समझ में आया होगा। मुझे लगता है एक आध लेक्चर और लूँगा ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन का, देन वो कंप्लीट, उसके बाद जीएसटी स्टार्ट। सो जीएसटी के लिए प्रिपेयर रहिए। Thank you for watching my videos.